नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, मैं आपके लिए अपने पंडित जी महाराज जी से आपके लिए लाई हूँ एक ऐसा मंत्र, एक ऐसा वशीकरण, एक ऐसा उपाय जो आपके दुख परेशानी को दूर करने में और प्यार को हासिल करने में, किसी को आपके वश में करने में या कोई भी परेशानी हो उसे हल करने में मदद करेगा। वशीकरण करने की तरकीबें हमारे यहाँ प्राचीन काल से चली आ रही हैं। वशीभूत करना चाहता था तो वो कोई तरीका अपनाता था, लेकिन ये जमाना था वैदिक काल का और उसके बाद में पौराणिक काल का आगमन हुआ, जब ये प्रथा बौद्धिक काल तक बढ़ती गई और तंत्र विद्या में प्रचलित हो चली। आधुनिक काल में totke और भी बदल गए हैं। ये होना स्वाभाविक भी है, क्योंकि समय के साथ मानव जीवन में और जीवन शैली में बहुत अंतर आ जाता है। लोग पाते हैं कि सब तरह की व्यवस्था बदल रही है और वशीकरण और तंत्र मंत्र यंत्र को भी समय बदलते ही दिख रहा है। इन चीजों के पीछे अब सिर्फ कुछ बातें रह गई हैं। वशीभूत करने के वैसे तो बहुत तरीके हैं। जो मैं आपको वशीकरण का तरीका बताने जा रही हूँ, वो मंत्र, वो तरीका मेरे गुरुजी द्वारा बनाया गया है। ये तीव्र वशीकरण बहुत ही प्रभावशाली है। तो चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं कि ये वशीकरण आपको कैसे करना है। दोस्तों, आपको सबसे पहले लेने हैं दो पीपल के पत्ते और लाना है सिंदूर, नारियल और एक तस्वीर जिसको आप वश में करना चाहते हैं उसकी। तो दोस्तों, अब आपको शुरू करनी है ये वशीकरण विधि। रात के समय या शाम के समय से किया जा सकता है, सूरज ढलने के ठीक बाद। हाँ तो दोस्तों, सबसे पहले दो पत्ते लेने हैं और उन पत्तों को सिर से वार लेना है सात बार। फिर आपको लेना है सिंदूर और सिंदूर से आपको लिखना है आपको और अपने उस प्रेमी या प्रेमिका का नाम जिसे आप अपने वश में करना चाहते हैं। इसके बाद आपको नारियल में रोली से गांठ मारनी है और दोस्तों पत्तों को उसमें बांध देना है। मंत्र का जाप करते रहना है। ये मंत्र कोई आम मंत्र नहीं है, इसीलिए हमने ये मंत्र आपको यहाँ नहीं बताया है। आप मंत्र जानने के लिए हमें कॉल करें, व्हाट्सअप करें। हमारा नंबर आपको वीडियो की स्क्रीन पर डिस्प्ले में दिख जाएगा। तो दोस्तों, अभी के लिए अलविदा, मिलते हैं अगले वीडियो में।